बॉट मॉर्णिंग एवरिवन मैं आपको भी कलव मेरे आपने देखा ही था स्लैप के उपर हमने बॉटम का बार तो प्लेस कर दिया था तो उसके उपर बहुत लोगों का इसे लगा है और चेर लगा है तो चेर के हाइट कितनी रखे और उसका जो लेग निकलता है तो लेग कितना रखें तो मैं आपको बहुत दिखा देता हूं कि चेर के से लगा थे एक बार में देखा देता हो कि हमारा फीटू पियर कैप पे पेड़ेस्टल भी वर्किंग हो रहा है तो उसका भी फर्मा बना के रख दिया है हमने तो वह पी देख सकते हो आप यह मेरी पीटू क पीटू की पीटू की पीटू के ऊपर फर्मा बन के रेडी है तो उसका भी आज हम कॉंक्रिट करने वाले है और यहां पे हम उसका कॉंक्रिट टॉप का अरेल दे रहे हैं तो इस देखें यह विद्धे हल्प आप टियर और क्रैच बैरियर का भी श्टील बंद रहा है हमा यह उपर लेके जा रहा हूं स्लैब को अब हमारा 30 मिटर का तो एक और स्पैन है और विड़ था हमारी 17 मिटर पास तो है तो अभी एकस्पांशन जॉइन के जो एक्स्ट्रा बार है वही प्लेस हो रहे है वो प्लेस तो कर दिया है हमने अभी कुछ लोग तो बाइंडिंग क्रॉस गड़र के भी कंक्रेट होने वाली आज और भी कुछ डाउट होगा लोग उनको तो पूछ सकते हैं चल रहा है कि एक बार चेक कर लेना यह देखिए एक्सपंशन जॉइंट का भी यहाँ पर तो हमारा 355 तरकस लाप आता है तो उसी इसाब सेह चेयर लागवार है मैं आपको दिखा देता हुए आप है उसके नीचे कावर रख लेना ता हुए मतलब कोई दिक्कत ने रहेगी और उसी इसाब सेह में आपे चेयर लागवा देंगे आप है जाना मान नाबन दिक्साथ अधिया चेयर भी प्लेसिंग हो चुकिया देख सकतेगे और यहाँ पर पैंटिंग्ग भी हो रही है यहां पर इंट्रमीडियेट प्रॉज रटर की शट्रिंग हो रही है यहां पर साइट से आए सेंट प्लेस करके वाँ पर श्टीचिंग कर रहे हैं वो की देख सकते हो अब यह हमारे केंटी लिवर पॉर्शन को हमारा साइट से 2780 mm का फ्लाट पॉर्शन है फिर 2 मिटर का टेपर है तो उसी का भी यह फाइंड भी कर रहे है यह वाले पॉर्शन ही अगर आपको मेजर प्रीज में कुछ भी दिखता तो आपको सकते वाँ पॉर्शन को तो देखी दिया आपने 110 की हाइड बनती हमारी 225 का स्लाव है चालीस चालीस का कवर है बहुत लोग भी पुछ रहे देख स्लाब का कवर कितना होता है तो देख स्लाब का कवर चालीसे में होता है और ग्रेड इसका M40 होता है कॉंक्रीट ग्रेड इजिके यह बैंडिंग कर रहे है अजिके यह बैंडिंग कर रहे है यह रहे है